अब अगला टॉपिक है Potential and Potential Difference, यानी electric potential and electric potential difference. Potential का नाम सुना है आपने? किसी भी बॉडी की पोजीशन की वजह से जो कार्य करने की क्षमता होती है, अब इतनी हिंदी आती होगी, उसको हम पोटेंशियल कहते हैं। नहीं, हम वो डेफिनेशन यहाँ नहीं लिखवाने जा रहे हैं, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल अलग होगी। पोटेंशियल का मतलब ये होता है, जैसे आप एक छोटा सा कंकड़ ले लीजिएगा और उसको छोटी सी हाइट में रखिएगा तो कहते हो इसके पास एक एनर्जी है। लोग नहीं मानेंगे, धीरे से उसके हाथ डाल दो, रहे हैं ये एनर्जी है, और वही टुकड़ा ले लीजिएगा और चले जाइए दस मंजिल ऊपर और कह दो अब भी एनर्जी है, क्योंकि ऊपर इसको ले जाने में हमको वर्क करना पड़ा, और कह दो एनर्जी है इसमें। वह नहीं मानते हो, वहाँ से उनकी खोपड़ी पे डाल दो, वो छेद करके लग नहीं, छेद करके घुस जाएगा उसकी खोपड़ी के अंदर, इतना ज़्यादा एनर्जी उसमें होती है। ठीक है, यहाँ वो मतलब नहीं है, लेकिन लगभग मतलब वही है। देखो, अगर हम कोई भी इलेक्ट्रिक फील्ड लें, इलेक्ट्रिक फील्ड किसने क्रिएट किया होगा? किसी पॉइंट चार्ज ने। मैं जनरली बात कर रहा हूँ। जैसे एक इलेक्ट्रिक फील्ड ले लें, ये एक इलेक्ट्रिक फील्ड है, किसने क्रिएट किया? किसी चार्ज ने किया। कोई यहाँ पर चार्ज प्लेट रखी होगी, ऐसे पॉजिटिव चार्ज, उसने फील्ड क्रिएट किया होगा। अब अगर इसके अंदर कोई भी टेस्ट चार्ज, मान लें प्लस क्यू नॉट, एक्चुअली भी हम जिस तरीके का चार्ज फील्ड क्रिएट करता है उसी तरीके का चार्ज हम लेकर के आते हैं। क्यों? जिससे दोनों में रिपल्सन का फोर्स लगे तो वर्क दिखाई पड़ता है, वर्क ना। भाई मान ले दो लोग लड़ाई कर दो और लड़ाई में दोनों एक दूसरे से बड़े मोहब्बत है उनकी, तो लड़ाई नहीं, वो तो अब कहे कान खींचो, अब कान खींच ही नहीं रहे, ऐसे दिखाई पड़ रहे हैं। तो इसलिए दोनों के कान खिंचवाते किसके हैं? तो दोनों एक दूसरे के कट्टर दुश्मन हो, वो खींच उसके कान, घसीट के कहो कान नोच न ले। अभी तो कान नोचने वाला कॉन्सेप्ट खत्म हो गया है, हम लोग खूब कान नोचते भी नचवाते भी थे कान, और अब, अब नहीं कान नोचने का प्रथा है, तो क्या किया जाए। तो ये भाई साहब जैसे ही इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर आए, इलेक्ट्रिक फील्ड ने क्या किया, इस पर फोर्स लगाना शुरू कर दिया। क्या फॉर्मूला होता? क्यू नॉट इंटू ई। अब अगर ये भाई साहब मूवमेंट करेंगे, अगर ये अंदर और घुसने की कोशिश करेंगे, तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड क्या अन, अंदर आने देगा? नहीं आने देगा। कब? तो आपको वर्क करना पड़ेगा। तो इनको यहां से यहां तक आने, मूव करने में वर्क करना पड़ेगा। ये वर्क इसकी एनर्जी है। भाई आप वर्क करते हैं, वो वर्क है क्या है? एनर्जी है। तो ये जो वर्क है पर यूनिट टेस्ट चार्ज, इसी को हम कहते हैं Potential Difference. अगर आप इन्फिनिटी से नहीं, आप उसी इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर मूव कर रहे हैं, और अगर इस टेस्ट चार्ज को आपने इन्फिनिटी में रख दिया, हमने मान लिया वहां कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है, वैसे होता है लेकिन हमने मान लिया वहां इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है, तो ये जैसे धड़धड़ाते हुए भागते हुए चले आ रहे हैं, कोई फील्ड है नहीं है, और जैसे फील्ड के अंदर घुसे इनको वर्क करना हो पड़ेगा, और मान लिया इस फील्ड के अंदर इस पॉइंट पे आ गए तो इन्हें वर्क करना पड़ेगा। तो वर्क अपॉन पोटेंशियल चार्ज को हम कहते हैं पोटेंशियल। मतलब किसी भी जो चार्ज लेके हम आते हैं टेस्टिंग के लिए उसका नाम क्या रखते हैं, टेस्ट चार्ज। किसी भी टेस्ट चार्ज को इनफाइनाइट से इलेक्ट्रिक फील्ड के किसी पॉइंट में के तक लाने में जो वर्क करना पड़ता है, तो वर्क अपान चार्ज कह दो चाहे यूनिट चार्ज कह दो, बात वही है, को हम कहते हैं इलेक्ट्रिक Potential। और इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाने में जो वर्क करना पड़ता है उसको कहते हैं इलेक्ट्रिक Potential Difference। ठीक है, तो इसकी चाहे तो हेडिंग डाल लो, दो हेडिंग है ना, तो हेडिंग डालो Potential at a point, Potential at a point, Potential at a point. तो हमने जो लिखा है वो समझ में आ, जो बताया वो समझ में आ गया कि किसी टेस्ट चार्ज को इन्फिनिटी से इलेक्ट्रिक फील्ड के किसी पॉइंट तक लाने में जो वर्क करना पड़ता है, वर्क अपान चार्ज बोलो या यूनिट चार्ज बोल दो, तो लिखिएगा नहीं, the electric Potential, the electric Potential at a point, at a point in an electric field, in an electric field is defined as, is defined as the work done, is defined as the work done in taking, in taking a positive, a unit positive charge. Unit ले लिया हमने, यानी जो डिवाइड कर रहा था उसकी वैल्यू ही वन ले ली हमने। A unit positive charge, unit positive charge from infinity to that point, to that point against the electric forces, against the electric forces. इसको अपनी लैंग्वेज में आप लिख सकते हैं अगेंस्ट द इलेक्ट्रिक फोर्सेस। देखो अगर अगेंस्ट हमने कहा है तो इसका मतलब हम ये कहना चाहते हैं कि ये इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में है, ठीक है, और ये चार्ज आ रहा है तो ये भाई साहब रिपेल कर रहे हैं इनको, और फिर भी ये घुसते चले आ रहे हैं तो इनको वर्क करना पड़ेगा, ठीक है। तो जितना वर्क किया, वर्क अपान चार्ज, अपान जो लिखा जाता है उसको यूनिट मान लिया जाता है। तो कहते हैं किसी भी टेस्ट चार्ज को, यूनिट पॉजिटिव चार्ज को, टेस्ट चार्ज को इन्फिनिटी से किसी इलेक्ट्रिक फील्ड के किसी पॉइंट तक आने में जो वर्क करना पड़ता है, जब हम यूनिट चार्ज कर रहे हैं तो हम रेशियो नहीं बोलेंगे, अगर नहीं कहेंगे यूनिट चार्ज तो कहेंगे work done per unit test charge को हम कहते हैं इलेक्ट्रिक Potential। अब अगर यही चार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जाए, भाई अगर ये चार्ज यहाँ रखा और यहाँ रखा, अब बताओ यहाँ से यहाँ से यहाँ तक इलेक्ट्रिक फील्ड चेंज होगा नहीं होगा, फोर्स भी लगेगा, तो वो जो होता है उसको हमने इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं चेंज होगा, फोर्स मतलब ये फोर्स लगेगा उसके ऊपर, नहीं चेंज तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी होगा, दूरी के साथ साथ चेंज हो रहा है, लेकिन हम फिलहाल यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड मान के चल रहे हैं, ठीक है। तो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक मूव करते हो तो उसी को हम कहते हैं Potential Difference। पैराग्राफ चेंज करके लिखिएगा या हेडिंग डाल दो Potential Difference, पहले हेडिंग डाली थी ना, तो दूसरी डालो Potential Difference, अब इसमें एट ए पॉइंट नहीं लिखेंगे क्योंकि Potential Difference में हम एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जाते हैं। तो लिखिएगा the difference of electric potential, the difference of electric potential between two points capital A and capital B, points का नाम है, यानी जो दो पॉइंट हैं इनके नाम है ए और B. The difference of electric potential between two points A and B in an electric field, in an electric field is defined as, is defined as the work done, the work done in taking a unit positive charge, the work done in taking the unit positive charge from A to B, from A to B against the electric force, against the electric force। ठीक है, अब इसका फॉर्मूला प्रूफ करा दिया जाए तो इसकी एक सब हेडिंग डालो, Potential Difference between two points, या वो तो लिखा ही है ना, ना डालिए। अब देखो हम कैसे इसको प्रूफ करेंगे, देखो ध्यान से। हम कहेंगे ये एक इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये एक इलेक्ट्रिक फील्ड है और यहाँ पर एक टेस्ट चार्ज हमने रखा है ए पॉइंट पर प्लस क्यू नॉट। एक्चुअली में इस इलेक्ट्रिक फील्ड को जिन भाई साहब ने क्रिएट किया वो भी प्लस क्यू कहीं रहे होंगे। ठीक है, इस पॉइंट का नाम है ए फॉर एप्पल, इसमें क्या नाम होगा, पॉइंट का नाम भी होता है। <laughs> और इस चार्ज को हम ए से बी तक लेके आने वाले हैं। ठीक है, अब ए से बी तक कितना वर्क करना पड़ेगा, वर्क और टेस्ट चार्ज का जो रेशियो होता है उसी को हम कहेंगे Electric Potential Difference। तो सावधान, यहाँ जब चार्ज रखा हुआ था तो इस पर एक फोर्स एक्ट कर रहा था क्यू नॉट इंटू ई, यही तो फोर्स था, इलेक्ट्रिक फोर्स नहीं था। क्या यहाँ से यहाँ तक लाने में फोर्स सेम है? नहीं, आपने यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड मान लिया अलग की बात है, अदरवाइज चार्ज जिसने भी क्रिएट किया है ना, यहाँ इलेक्ट्रिक सॉरी फील्ड जिसने भी क्रिएट किया है ना, यहाँ पर फील्ड ज़्यादा रहा होगा और आगे आगे बढ़ेंगे तो फील्ड कमज़ोर हो जाएगा। अच्छा, अगर ये electric force Q naught into E है तो थोड़ी दूर तक तो क्यू नॉट इंटू ई रहा होगा ना। तो हमने क्या किया, इस चार्ज को, इस टेस्ट चार्ज को बहुत स्मॉल डिस्टेंस डी आर किया, डिस्प्लेस किया। अब हम क्यू नॉट को डी आर डिस्टेंस ले जा रहे हैं। ठीक है, तो जरा थोड़ी कहानी लिखिए तब बताएँ। अब डायग्राम कर हम नहीं लिखवा रहे हैं। The work done, the work done अभी अगेंस्ट फील्ड ले जा रहे हैं ना, the work done in moving, work done in moving the test charge Q naught through distance d r against the field, against the field. इस वर्क को स्मॉल वर्क डन लिख दो, स्मॉल वर्क डन। तो ये स्मॉल वर्क डन हुआ डी डब्ल्यू। वर्क का फॉर्मूला क्या होता है, F dot D, F dot D होता ना, तो यानी कि यहां हो जाएगा एफ डॉट डी आर। अब जरा समझने की कोशिश करो, एक्चुअली भी हो रहा है कि अब किसी ने कहा कि एफ ये है, डी आर ये है, इधर देखिए एफ ये है, डी आर ये है, इनके बीच एंगल कितना है 180 डिग्री, तो ए डॉट बी होता है ए बी कॉस थीटा, तो कॉस 180 डिग्री माइनस होगा, तो ये वैल्यू माइनस में आएगी। एक्चुअली ऐसा नहीं है, ये फोर्स इधर लग रहा है ना, क्या इस फोर्स की वजह से चार्ज मूव कर रहा है? नहीं, इस फोर्स के बराबर आपने अपोजिट फोर्स लगाया है, इसलिए फोर्स लगेगा minus Q naught E dot D R. समझ में बात नहीं आई?
माइनस।
हम्म, हमने A dot B cos theta नहीं लिखा है, एफ को ही लिखा माइनस क्यू नॉट है हमने। माइनस एक्चुअली देखिए ये फोर्स इधर लग रहा है ना, क्या चार्ज इधर जा रहा है? अच्छा
हाँ, चार्ज तो जा रहा है, इधर नहीं जा रहा है।
इधर जा रहा है, उल्टा जा रहा है ना, तो क्या इस फोर्स ने मूव कराया? इससे हमने क्या अच्छा अच्छा मूव करा दो, हमने इस फोर्स के बराबर उल्टा फोर्स लगाया है हमने, तो ये माइनस, इसीलिए यह माइनस लगा हुआ है, ठीक है। अच्छा ये वर्क हमने किया और हम जानते हैं work stored in the form of energy. This work is stored, this work is stored, ये इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे दिखा दूं, is stored in the form of energy. ये एनर्जी है, कौन सी एनर्जी? Potential energy, potential energy. तो इसको यू मान लिया, डी यू बराबर डी डब्ल्यू, यानी कि minus Q naught into E dot D R. अब आपका जो चार्ज है वो ए से बी तक गया है, तो टोटल एनर्जी निकाले, तो नीचे कहानी लिखिए, the total energy, the total energy stored in moving the charge from A to B, moving the charge from A to B क्या लिखा जाएगा, U B minus U A. तो इसी डी यू को इंटीग्रेट कर दो, देखो डी आर लिख रहे हो ना आर के रेस्पेक्ट में, तो यहां आप ए टू बी लिमिट लगा दो, यानी ये आ जाएगा माइनस बाहर कर दो, A to B Q naught into E dot D R.
अब लिखिए the potential difference, the potential, ये यू है, ये यू है, the potential difference between A and B, between A and B, potential difference को हम लिख देंगे V A, V B minus V A. Potential difference क्या होता है, ये टोटल वर्क डन है ना, total work done upon test charge, यानी कि U B minus U A upon Q naught, इसको क्यू नॉट से डिवाइड कर दो तो आएगा minus integral A to B E dot D R. ये फॉर्मूला आपका पोटेंशियल डिफरेंस डेल्टा वी का होता है, ये यूज किया जाता है बार बार, minus A to B E dot D R. E dot D R क्या है, ये लाइन इंटीग्रल कहलाता है जब आर के रेस्पेक्ट करते हैं, ठीक है। ये वी है, ध्यान रखिए, ये वी है, ये यू है, हिसाब लिखिएगा। यहां लिख दो here A to B E dot D R is called line integral, line integral of electric field, integral of electric field, ये लाइन इंटीग्रल इलेक्ट्रिक फील्ड का कहलाता है, ठीक है। ये हमने डेफिनेशन सिंपल लिखवाई है, ठीक, सो करिएगा।